G20 सम्मेलन के बीच UK के पीएम ऋषि सुनक ने ट्वीट किया है, हम बड़ी चुनौतियों के समय मिल रहे हैं। ये कहा है ऋषि सुनक ने कि बड़ी चुनौतियों का समय, ऐसे में हम मिल रहे हैं। 15 सालों बाद हम सब एक साथ आए हैं, कहा है ऋषि सुनक ने। दुनिया G20 की तरफ देख रही है। ऋषि सुनक का यह भी कहना, हम मिलकर चुनौतियों का सामना करेंगे। हमारे साथ पुष्पेश पंत जी मौजूद हैं। पुष्पेश पंत जी, हम दुनिया की चुनौतियों की बात कर रहे हैं लगातार और बात कर रहे हैं कि कैसे यहाँ से भारत की जब अध्यक्षता है तो यहाँ से क्या पॉजिटिव ऐसा संकेत जाए जिसमें कि भारत की भूमिका अहम हो। क्या उसमें उस स्टेटमेंट की जिसकी हम बात करें, जहां बात कुछ फंसी हुई है, वो अगर हम अच्छे से निकाल पाते हैं तो वो एक बड़ी उपलब्धि होगी, या उसके अलावा आप देखते हैं और क्या क्या वो आसानी से हो जाएगी?
देखिए, मुझे लगता है कि उपलब्धि तो हो चुकी है। उपलब्धि ये हो चुकी है कि भारत ने अपनी विदेश नीति को अंतर्राष्ट्रीय मंच पे अंग्रेजी मुहावरे में सेंटर स्टेज स्थापित कर दिया है, नंबर एक। नंबर दो, एक वैकल्पिक विश्व संरचना दुनिया के सामने रखी है कि यदि गतिरोध होता है संयुक्त राष्ट्र में सुरक्षा परिषद के कारण, वीटो के कारण, रूस और यूक्रेन के युद्ध के कारण, तो कहीं ना कहीं युद्ध के शमन के लिए, शांति की पुनर्स्थापना के लिए बाहर कहीं लोगों को ढूंढना होगा। जिन साझा समस्याओं का जिक्र प्रधानमंत्री ने किया है वो बहुत महत्वपूर्ण है। वो मौसम बदलाव हो, वो भूख हो, वो अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद हो, वो वैक्सीन हो, वो टेक्नोलॉजी का हस्तांतरण हो। तो ये चीज़ें मुझे लगता है इतनी महत्वपूर्ण इसलिए नहीं कि उभय पक्षीय बायलेटरल बाइडेन और मोदी जी के बीच में क्या हुआ, जो आशा उन्होंने तीसरी दुनिया में जगाई है कि आप इंटरमीडिएट टेक्नोलॉजी, आप अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी, ज़रूरी नहीं कि आप हाईटेक ही करें, और हाईटेक के मामले में आप भारत के साथ सहकार कर सकते हैं। G20 के और सदस्य भारत के साथ तीसरे देशों में पहल कर सकते हैं। ये सारी उपलब्धियां हैं।
बिल्कुल, लेकिन G20 मैदान के बाद, अब G20 के सेशन के बाद द्विपक्षीय वार्ता को लेकर हालांकि एक बड़ी खबर आई है, क्योंकि चार देशों के साथ द्विपक्षीय वार्ता होने वाली है और सुनक किशिदा के साथ साथ पीएम की बैठक को लेकर जिस तरीके से ये बड़ी खबर है, ओलाफ शोल्स, जॉर्जिया मेलोनी से भी मीटिंग को लेकर खबरें मिल पा रही हैं। साथ ही यूके, जापान और जर्मनी के साथ साथ इटली के साथ द्विपक्षीय बातचीत अब जो होने वाली है। मनीष, हम एक परसेप्शन की बात तो कर रहे हैं, क्योंकि ऑल ओवर the world अगर देखें तो सभी के जर्नलिस्ट इस वक्त मंडपम में मौजूद है। इस परसेप्शन के साथ साथ नजर सबकी परफॉर्मेंस पर भी है और उसमें ये डायलॉग, ये बातचीत बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं।
बिल्कुल सही कहा आपने, और यही बात हम अपने दर्शकों को कहना चाहते हैं। जैसे देखिए, प्रधानमंत्री Narendra Modi अभी 4 देशों के साथ उनका बायलैटरल होना है और उसमें से यूके को लेकर अगर हम बात करें, आप लोग अभी ऋषि सुनक की चर्चा कर रहे थे। देखिए, ऋषि सुनक बहुत गर्व से कहते हैं कि वो हिंदू हैं, वो सनातन धर्म को मानते हैं, वो भारत भूमि पर आते ही उन्होंने जय सिया राम का नारा भी दिया। लेकिन केवल जय सिया राम के नारे से ही काम नहीं चलेगा। असली मुद्दे जो भारत और ब्रिटेन के बीच है उनको भी ऋषि सुनक को एड्रेस करना पड़ेगा। ऋषि सुनक को यह समझना भी होगा कि उनकी सरकार के दौरान भारत विरोधी गतिविधियां ब्रिटेन की जमीन पर काफ़ी फली फूली है। आप देखिए किस तरीके से हमारे डिप्लोमेट्स की सिक्योरिटी को लेकर थ्रेट हो गया, किस तरह से वहां पर हमारा जो हाई कमीशन है उस हाई कमीशन से तिरंगा को अपमानित करने की कोशिश की गई थी। वहीं दूसरी तरफ विजय माल्या का प्रत्यर्पण कब होगा, नीरव मोदी का प्रत्यर्पण कब होगा। तो ऋषि सुनक यहाँ पर हैं। ऋषि सुनक अपने तरफ से वो ये बताने की भी कोशिश कर रहे हैं कि भारत और ब्रिटेन के संबंध बहुत ऊंचाई पर जाएंगे, लेकिन हकीकत यह है कि भारत ये देख रहा है कि ब्रिटेन का या ऋषि सुनक का परफॉर्मेंस कैसा रहेगा भारत के प्रति, भारत के कंसर्न को वो कितना एड्रेस करने वाले हैं, भारत के खिलाफ जो आज की तारीख में लंदन आईएसआई का गढ़ बनता जा रहा है उसको कैसे वो एड्रेस करेंगे।
जी
ये सब भी अहम बातें हैं जो प्रधानमंत्री मोदी और ऋषि Sunak के।
जी मनीष, and you nailed it. ऐसी बहुत सी बातें हैं और बहुत अहम बातें हैं जो होनी ज़रूरी हैं, जिन्हें एड्रेस करना ज़रूरी है और हम उम्मीद करते हैं कि उन्हें ज़रूर एड्रेस किया जाएगा। उस दिशा में बातचीत तो कम से कम शुरू होगी और कोई रास्ते भी निकलेंगे। लेकिन बहुत कुछ है जो उपलब्धियां भारत ने हासिल कर ली हैं, जैसे पुष्पेश पंत जी कह रहे थे, अपने आप में G20 का अभी तक जो जिस तरह का हम मंच देख रहे हैं और जिस तरह की बातें हम देख रहे हैं उससे निकल कर बाहर आते हुए।